हेलो wangxian फैमिली, आप सभी का स्वागत है गाइस। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे, क्योंकि आजकल तो ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तो आज मैं इस fanfiction का नेक्स्ट पार्ट लेके आई हूँ। उम्मीद है आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आप लोगों को ज़रूर ये लग रहा हो कि स्टोरी बहुत ज़्यादा सैड जा रही है, कहीं इसकी एंडिंग भी सैड तो नहीं होगी। बट गाइस टेंशन मत लो, इसकी एंडिंग बहुत हैप्पी होगी और बहुत अच्छी होगी। और अभी कुछ जो पार्ट हैं थोड़े सैड चलेंगे, क्योंकि सैड और जो हैप्पीनेस होता है वो हमारी लाइफ का ही पार्ट है। तो इस fanfiction में कुछ पल हैं दुख भरे हुए, बट इसके आगे हैप्पी मोमेंट्स भी हैं। तो उसके लिए आज का पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने देखा था कि जो वेंग और वांगजी होते हैं वो मतलब कि टूट चुके होते हैं उनके जो बेबी की डेथ के बाद। जो वेंग होता है वो अपने बिस्तर पे होता है और वांगजी जो होता है वो आता है उसके पास और उसको मतलब कि ऐसे ह्यूमिलेट करता है थोड़ा सा, मतलब कि वो क्योंकि इस टाइम वांगजी होता है वो अपने आप में नहीं होता है, वो खो चुका होता है अपने आप को। क्योंकि वांगजी की दिल से ख्वाहिश थी कि वो एक बार अपनी लाइफ में पेरेंट्स बने, मतलब डैड बने और अपने बच्चे को वो सभी खुशियाँ दे जो उसको नहीं मिल पाई वांगजी को। उसके फादर की डेथ बहुत पहले हो गई जब वो बहुत छोटा था और उसको उसके अंकल ने पाला और जो कि बहुत स्ट्रिक्ट थे, उसको वो खुशियाँ नहीं मिल पाई। तो वांगजी को था कि वो अपने बच्चे को देगा, तो इसलिए वांगजी टूट गया था क्योंकि उसको था कि वो पेरेंट्स बने, बट वेंग ने उससे खुशी छीन ली थी। और वांगजी को ऐसा लग रहा था कि जो वेंग ने जानबूझ के ऐसा किया है ताकि वो उससे बदला ले सके। और इधर जो वेंग होता है उसको इस बात का पता नहीं था, तो इसलिए वो भी बहुत सदमे में था क्योंकि जो वेंग था वो भी बच्चों से बहुत प्यार करता आया है अपने बचपन से ही। और जब वो लोटस पेयर में था तब भी वो छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं उनके साथ खेला करता था, अपने सेट के उनसे प्यार किया करता था। और वेंग को तो ये भी नहीं पता था कि शायद कभी लाइफ में वो माँ बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा, क्योंकि जो वेंग जो था वो अपने आइडेंटिटी को छुपा के सेक्ट लीडर बन के रूल कर रहा था। तो वेंग को ऐसा था कि उसको ऐसे ही अपनी छवि को बनाए रखने के लिए क्या पता आगे जाके ऐसे सिंगल होल लाइफ सिंगल रहना पड़े और वो कभी कभी किसी कभी भी किसी के साथ कोई रिश्ता ना जोड़ पाए, तो कभी भी उसको वो ये खुशियाँ ना मिल पाए। बट जब वेंग को ये खुशियाँ मिली, भले ही वो खुशियाँ किसी और तरीके से मिली, वेंग उसमें खुश नहीं था बट मिली, तो वेंग को ये बात नहीं पता थी, तो बट उसने अपनी खुशियों का जो गला है खुद घोट लिया था। तो इसलिए वेंग जो था वो भी इस टाइम बहुत ज़्यादा दुखी था। तो वांगजी जब उससे कमरे में आके उसको बोल रहा था, सब कर रहा था, तो वेंग कुछ नहीं कहता, वो बस अपने जो बिस्तर पे पड़ा हुआ था। तो जो वांगजी होता है गुस्से में जो उसके हाथों को ऐसे कस के पकड़ लेता है, बट फिर भी जो वेंग होता है वो कुछ नहीं कहता, बस उसकी आंखों में आंसू आ रहे होते हैं। तो वांगजी ये देख के और इरिटेट होता है कि जो वेंग ने उसने इतना कुछ कर दिया और उस अभी भी एक शब्द नहीं बोल रहा। तो वांगजी गुस्से से कहता है कि तुमने जो किया है वेंग, तुम्हें इस चीज़ की सज़ा ज़रूर मिलेगी। तुमने जो किया है वो तुम्हारा नहीं था, उस बेबी पर सिर्फ तुम्हारा हक नहीं था, वो मेरा भी कुछ लगता था। तो इसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी और इसकी सज़ा तुम्हें मैं दूंगा और कोई नहीं। इसकी सज़ा तुम्हें रोज़ मिला करे करेगी और तुम तब तक मुझे तब तक मेरे साथ रहोगे हमेशा, तब तक कि तुम मुझे मेरा बेबी रिटर्न नहीं कर देते हो। मुझे मेरा बेबी वापस चाहिए।
ऐसा कह के वांगजी तो वहाँ गुस्से से निकल जाता है और वेंग उसकी जो एक शब्द भी उसको रिप्लाई नहीं करता है किसी बात का, बस चुप करके लेटा रहता है। तभी वहाँ पे जो मेड है वो आती है और उससे पूछती है कि आप ठीक हो? तो तो ही वेंग कुछ नहीं कहता है। तो मेड जो होती है उसको लटाती है बिस्तर पे अच्छे से, बट वेंग की आंखों से आंसू निकल रहे होते हैं और वो ऐसी आंखें बंद कर लेता है और अपने आप के बारे में सोचने लग जाता है कि उसने क्या कर दिया। कि तभी जो वांगजी होता है वो जाता है और जाके कहता है कि मैं अभी जो जैसे ही वेंग जो थोड़ा सा ठीक होगा उससे शादी करूँगा। ऐसे कह के जो थोड़ी मोटी तैयारियाँ शुरू हो जाती हैं उनके सेट में। ज़्यादा उन लोगों ने बस ये शादी जो थी एज मतलब कि ऐसे बस करनी थी कि बस शादी हो जाए, कोई धूम धड़ाका कुछ ऐसा कुछ नहीं किया उन लोगों ने, बहुत सिंपल। उनको बस ऐसे बस नाम करना था ताकि जो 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 मेन जो वांगजी का जो मोटिव है उसको कंप्लीट करे और जब उनका नेक्स्ट जो चाइल्ड हो तो वो मतलब कि वांगजी का रियल मतलब कि उनका जो मैरिज के कारण चाइल्ड हो, इसके कारण जो वांगजी है उस पर अपना पूरा हक जता सके और उस चाइल्ड को अपने पास रख के सेव रखे, क्योंकि वांगजी को था क्योंकि अब उसका नेक्स्ट चाइल्ड होगा वो उसको अपना नेक्स्ट हायर बनाएगा। तो इसीलिए वांगजी ने फैसला लिया था। तो बहुत मतलब कि बहुत कम तैयारियां होती हैं, तो कोई धूम धड़ाका कुछ नहीं होता, किसी को इनविटेशन वगैरह कुछ नहीं जाते हैं, बहुत सिंपल सी बस कुछ सेक्ट के कुछ लोग ही होते हैं जो जिंदा, और वेंग की फैमिली की तरफ से किसी को कुछ नहीं भेजा जाता एज अ बस जस्ट। और तो फिर क्या होता है कि जो वेंग जो होता है थोड़ा ठीक हो गया होता है अब, वो काफ़ी मतलब कि रेस्ट रुस्ट करके वो सारा दिन अपने कमरे में लेटा रहता था अपने बिस्तर पे, वो कहीं बाहर नहीं जाता था, बस उसको एक मेड दी हुई थी, वही मेड जो थी उसकी सेवा करती थी, उसको खिलाना पिलाना नहलाना सब काम वही करती थी। वो भी एक ओमेगा थी और थोड़ी एज काफ़ी थोड़ी एज की लेडी थी वो, सारा काम वो क्या करती थी वेंग का। और वेंग अपने बिस्तर पर पड़ा रहता था। जो लेडी थी वो वेंग को बहुत कुछ समझाया करती थी कि ऐसा कुछ नहीं है, जो हमारे जो किंग हैं वो ऐसे नहीं हैं, आप लोगों के भी ज़रूर कुछ हुआ है, गलतफहमी होगी, आपको दूर करना चाहिए। बट वेंग ने कभी उसकी बात को ध्यान से नहीं सुना, क्योंकि वेंग अभी भी उस गिल्ट में है जो उसने किया है, और वेंग को इस बात का गिल्ट पता नहीं कब ख़त्म होगा, बट वो इस गिल्ट में है। यही कारण है कि उसने अभी तक ना वांजी से कोई बात की, ना किससे कोई बात की, वो बस चुप है। और ना उसने इस बात की डिमांड की कि उसको यहाँ से जाना है, वो बस चुप है और कुछ नहीं कर रहा। उसके बाद क्या होता है कि एक मेड जो होती है वो आती है और वहाँ पे आके कुछ जो रोब्स होते हैं वो दे जाती है और कहती है लेडी को कि जो ये वेडिंग रोब्स हैं ये पहना देना जो वेंग है उसको, क्योंकि कुछ देर में इनकी वेडिंग होगी। और उसके बाद वो जो लेडी जाने से पहले उसको कहती है, उस जो मेड होती है वेंग की, कि इस इनको अच्छे से भी प्रिपेयर कर देना, क्योंकि आज इनकी वेडिंग नाइट भी होगी, तो तुम सबको देख लेना इनकी हेल्थ वगैरह का, क्योंकि मुझे तो लगता है कि शायद थोड़ी इनकी वेडिंग थोड़ी मुश्किल हो। ऐसे कह के वो समझ आती है जो ओल्ड लेडी होती है वेंग की मेड की, वो लेडी जो है उसको क्या समझाना चाहती है। तो वेंग की तरफ देखती है जो कि अभी भी बाहर देख रहा था खिड़की की तरफ।
तो वो लेडीज़ होती है, वो जाती है वेंग के पास और जाके उससे उसका हाल चाल पूछती है मतलब कि जो उसकी मेड होती है कि अब आप ठीक हैं, आपके जो ऑर्गन्स वगैरह हैं तो वेंग कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ। तो जो लेडी होती है एक बार उसको चेक करती है, उसके सभी वाउंड्स सब कुछ ठीक हील हो गए होते हैं, सब कुछ ठीक हो गए होते हैं। और इवन कि वो देखती है कि वो बिल्कुल ठीक है तो वो थोड़ा तसल्ली लेती है कि चलो कम से कम अगर आज कुछ भी होगा तो वेंग है, उसको झेल लेगा, उसको कुछ नहीं होगा। क्योंकि उसको इस चीज़ की इंसिक्योरिटी करनी थी, क्योंकि वो थोड़ी सी मतलब कि जो मेड होती है उसकी, उसने डॉक्टरी का काम भी किया होता है, इसलिए उसको ना कुछ ना कुछ पता होता है। तो फिर वो लेडी होती है, वो वेंग को कहती है चलिए मैं आपको तैयार होने में मदद करती हूँ, अब आपकी वेडिंग है। इस बात पे वेंग थोड़ा सा देखता है उधर लेडी की तरफ, थोड़ा हैरान होता है, बट फिर भी वो कुछ नहीं कहता, खड़ा होता है चुप करके। और जो लेडी होती है उसे कपड़े पहनाना शुरू कर देती है और उससे पहनाते हुए उससे पूछती है कि आप पूछेंगे नहीं कि आपकी वेडिंग किसके साथ है, क्या है, कैसे है, कुछ नहीं पूछेंगे आप, आपको तो कुछ पता भी नहीं है, आप नहीं चाहेंगे कि इसमें आपको कोई घर को कोई मेंबर शामिल हो। इस बात पे वेंग चुप रहता है और फिर धीरे से कहता है मुझे नहीं पता, मैंने जो किया है शायद ये उसकी पनिशमेंट है, मुझे शायद ये पनिशमेंट गॉड की तरफ से मिल रही है, तो मैं इस पनिशमेंट का एक्सेप्ट करूँगा, फिर चाहे मेरी शादी जिससे मर्जी हो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस बात को वो सुनती है लेडी और कहती है चिंता मत करिए, आपकी शादी हांगुन जुन के साथ ही है, आपकी शादी वांग जी के साथ ही है। और वो चाहते हैं, मुझे नहीं पता कि वो क्या चाहते हैं, बट उन्होंने आपके साथ शादी कर रहे हैं। बाकी मैं आपसे यही कहूँगी कि आप अपने जो दिल की बात है उनसे बताइए कि आपको इस चीज़ों का नहीं पता था बेबी वगैरह का, और अपनी बात को क्लियर कीजिए ताकि वो समझेंगे कि इसमें आपकी गलती नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि शायद वो आपको लाइक करते हैं, क्योंकि आपके इतना कुछ हो जाने के बाद भी उन्होंने आपको सिर्फ बोला है, डांटा है, कुछ नहीं किया। अगर यहाँ पे कोई और पर्सन होता तो मुझे नहीं लगता कि वो बंदा तो ज़िंदा होता। बट वेंग कुछ नहीं कहता और हंसते हुए कहता है कि ये मेरी किस्मत है और मेरी ज़िंदगी में कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता है। ऐसा कह के लेडीज़ होती है तैयार करा देती है उसको, उसका जो वेल होती है उसको भी कर देती है और उसको लेके जाती है हॉल में। वहाँ बहुत कम लोग होते हैं, मतलब कि ऐसा समझ लो कि नाम मात्र के ही होते हैं। उसके जो अंकल होते हैं वांग जी को भी बैठे होते हैं, बट वो बेमन से वहाँ पे शीशे वगैरह सबको होते हैं, पर उन लोगों का ध्यान नहीं होता कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा। और वे ऐसी एंट्री करता है, कोई उसको मतलब क्लैपिंग वगैरह कुछ नहीं होती है, कोई मतलब कि अप्रिशिएशन नहीं मिलता उसको, मतलब लोग खुश नहीं होते हैं वेंग को आते हुए देख के, लोग दुखी होते हैं क्योंकि उन वहाँ पे किसी को भी वेंग जो था फूटी आँख पसंद नहीं था। वेंग जो होता है आता है वहाँ पे, वांग जी जो होता है वो भी आता है और फिर उन लोगों की जो होती है शादी की रस्में होती हैं और वो लोग बाउज़ वगैरह लेते हैं और उनकी शादी हो जाती है। और वहाँ पे वो लोग कोई मतलब कि ऐसे बैंक्वेट वगैरह पार्टी वगैरह कुछ नहीं रखते हैं, तो शादी होने के बाद तुरंत सब सब वहाँ से उठ के चले जाते हैं। और जो जब वांग जी इशारा करता है तो जो लेडी होती है उसकी जो मेड होती है वो वेंग को ले जाती है वांग जी के रूम में और उसको वहाँ पर जाकर बैठा देती है और उसकी मेड होती है वो जाने लगती है और जाने से पहले वो वेंग को देखती है जो चुपचाप बैठी बैठा होता है, तो वो वेंग के पास जाकर उसका हाथ पकड़ के कहती है कि आप चिंता मत कर, सब कुछ ठीक हो जाएगा, कोशिश करिएगा कि आप उससे बात कर सकें। ऐसे करके वो चली जाती है।
जो वेंग जो होता है वहाँ बैठा होता है, वो काफ़ी समय तक वहाँ बैठा रहता है और वांगजी जो होता है वो आता है लेट। और वांगजी आता है और आकर देखता है कि जो वेंग है वहाँ बैठा हुआ है और उसकी जो वेल ऐसी लगी हुई है। ये बात देख के वांगजी थोड़ा हैरान होता है कि वांगजी ने अब कि, कि वेंग ने अपनी वेल नहीं हटाई। वांगजी आता है और एक ही हाथ से उसकी वेल को ऐसे हटाता है और उसे कहता है क्या बात तुम ऐसे अब तक ऐसे ही बैठे हो, मुझे तो लगा तुम अब तक अपने वेडिंग रोब्स को निकाल के फेंक चुके होगे, तुम आखिर इतनी नफरत जो मुझसे करते हो और अब तो तुम्हारी शादी भी मुझसे हो गई है, मुझे तो नहीं लगता कि अब तुम्हारे पास कोई ऑप्शन है। इस बात तो जो वेंग होता है वांगजी की तरफ देखता है, जब वांगजी ने उससे कहा था कि इतनी नफरत करते हो तुम मुझसे, बट रियलिटी ये थी कि वांग वेंग जो था वांगजी से नफरत नहीं करता था और ना ही वांगजी से, वांगजी वेंग से। बट उन दोनों के मन में जो गलतफहमियाँ जो भी चीज़ें हुई थी, जो उनके हालात थे, उसके कारण उन दोनों के कहीं ना कहीं वो पैदा हो गया था कि नहीं ये बंदा उसके लिए सही नहीं है, मतलब उस बंदे ने उसके साथ मेरे साथ ऐसा किया है, उनके माइंड में ये था। वांगजी होता है वो अब पहले की तरह वांगजी नहीं था, क्योंकि जो वांगजी होता है जैसे वो आता है उसको वेंग से कोई मतलब नहीं था। जैसे वेंग सोचा था कि वो शायद वांगजी से बात कर पाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं हो पाता। वांगजी तुरंत जो आता है वो वेंग के ऊपर टूट पड़ता है सीधा ही डायरेक्टली। वो वांगजी होता है अपने रोप्स को निकाल देता है और वेंग के भी रोप्स को झटके में निकाल के फेंक देता है और फिर वेंग के क्लोज जाता है। तो वेंग ने सोचा था कि वो वांगजी से बात करेगा, वो जैसे कहता है कि सुनो, तो फिर वांगजी कहता है कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है तुम्हारी बातें सुनने में, और ये बात सुनने में कि तुम मुझसे ये बात बोलो कि तुम ये नहीं करना चाहते हो, या तुम मुझे मना करो, या फिर तुम ये बोलो कि तुम मुझसे नफ़रत करते हो, क्योंकि मुझे इन सब बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि मुझे सिर्फ तुम्हें पनिश करना है और मुझे जो मैंने जो चीज़ खोई है मुझे वापस चाहिए, उसके बाद तुम्हें जो करना हो तुम करना। ऐसा कह के वांगजी होता है उसकी बातों को नहीं सुनता और उसको ना ऐसे ही मतलब कि एग्रेसली उसको जब बेड पे पुल कर देता है और उसके जो हैंड्स होते हैं उसको मतलब काफ़ी टाइटली वो बांध देता है ऊपर, और बांध के जो उसके जो जहाँ पे उसके पिछले टाइम उसने उसके नेक पे काटा था उसी जगह पे जाके उसको इतनी तेज़ काटता है कि वहाँ बहुत निशान पड़ जाता है पूरा अंदर ले, ऐसे लग रहा था कि अब थोड़ा और तेज़ काटा गया था तो वहाँ की जो स्किन शायद वही हट गई होती, बहुत तेज़ वहाँ काटता है उसको नेक पे और वेंग को थोड़ा दर्द होता है बहुत ज़्यादा, बट वेंग कुछ नहीं कहता। तो वांगजी होता है उसको हर जगह ऐसे ही बाइट कर रहा होता है, उसके वो फोरहेड पे भी ऐसे आता है, इवन कि उसके चीक्स वगैरह पे ऐसे किस करता है उसको, किस क्या थोड़ा मतलब रफली किसेस होती हैं उनकी, मतलब थोड़ी वाइडली जैसे कि बाइट वगैरह टाइप की, और फिर उसके वो लिप्स पे भी ऐसी काफ़ी तेज़ बाइट करता है और वो, वो कह रहा होता है कि तुम्हें पसंद नहीं है ना जब मैं तुम्हें ऐसा तुम्हारा ऐसा कुछ करूँ, पर इस बात पे वेंग कुछ नहीं कहता और कहता कि वांगजी कहता है कि मुझे पता है तुम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते हो वेंग।
और और जो होता है ना वेंग वांग जी वो एक चीज़ और नोटिस करता है कि जो पिछली बार जब वो दोनों मिले थे, जब उन दोनों ने मतलब इंटीमेट हुए थे तो मतलब कि उस टाइम जो वेंग था उसके गले में वो लॉकेट था जो वांग जी ने उसको दिया था। और वेंग वेंग को भी याद है कि वांग जी के गले में वो लॉकेट था, बट इस टाइम वो दोनों के गले में ही वो लॉकेट नहीं था, मतलब कि दोनों ने ही वो निकाल दिया था। और ये देख के वांग जी समझ आता है कहीं ना कहीं जो उसकी जो दोस्ती फ्रेंडशिप जो चीज़ थी वो भी अब ख़त्म हो चुकी है वेंग की तरफ से। और वांग और वांग जी को भी और वेंग को भी लगता है कि वांग जी की तरफ से भी उसका कुछ ख़त्म हो चुका है, क्योंकि उसका जो लॉकेट था उसने उसको बोला था हमेशा संभाल के रखने को, वो उसके गले में नहीं है। और वांग जी होता है इसके बाद वो उस पर और एग्रेसिव हो जाता है और उसके बाद वो उसके बाद मतलब कि काफ़ी रफली इंटीमेट होता है। उनका इंटीमेशन सेशन बहुत लॉन्ग होता है और बहुत ज़्यादा रफ होता है। इस सेशन में मतलब कि जो श्री वेंग की जो वॉइस होती है वो बहुत ज़्यादा लाउड होती है और मतलब कि वेंग रो भी रहा होता है बीच बीच में, काफ़ी मतलब कि काफ़ी इंटेंस वॉइस होती है। और वेंग ट्राई कर रहा था कि शायद वो वांजी से कुछ बात कर पाए, क्योंकि वेंग को था कि चाहे वांजी ने उसके साथ जो मर्ज़ी किया हो, उसकी इन्फॉर्मेशन वगैरह को लेकर लीक किया हो, बट जबकि वांजी ने ऐसा नहीं किया था। वेंग को था कि वो वांजी से माफ़ी मांगेगा क्योंकि उसने गलत किया उसके बेबी मतलब उन, उनके बेबी के साथ। तो वांजी ट्राई कर रहा था बीच में बोलने की कि मुझे मुझे ऐसा नहीं करना था, मुझे नहीं पता था, बट वांजी कुछ नहीं सुनता। उसके कहता देखो मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है और उस चीज़ के बारे में तो बिल्कुल बात मत करो जिस चीज़ से मुझे बहुत हर्ट होता है, तो वो चीज़ मैंने खो दी है, क्योंकि वो चीज़ तुम्हारे लिए अच्छी नहीं होगी इस टाइम। अगर तुम मुझे उस चीज़ का याद दिलाओगे तो शायद तुम्हें और पेन हो, क्योंकि फिर मुझे और गुस्सा आएगा। इस बात पे वेंग चुप रहता है और वांजी होता है उसका सिर्फ इंटीमेट होता है। और काफ़ी मतलब नाइट के बाद इंटीमेट सेशन के बाद जो वेंग होता है वो बेहोश हो गया होता है और वांगजी जो होता है वो उठ के बैठ जाता है और वो वेंग की तरफ देख रहा होता है क्योंकि उसकी बॉडी पे बहुत सारे निशान वांगजी ने छोड़े होते हैं। और वांगजी बैठा होता है और थोड़ा पानी पीता है और वो वहीं साइड में बैठा था, सोच रहा होता है कि उसने क्या होता था और क्या से क्या हो गया। उसका सपना था कि वो एक अच्छी फैमिली बनाए, उसका वो खुशी खुशी रहे, बट सब कुछ उसका उल्टा ही हो रहा है। उसके बाद वांजी वहाँ से उठ के चला जाता है, नाइट में वो चला गया होता है। और फिर और वो वांजी उठ के चला गया था बाहर सैर करने के लिए अपने कपड़ों को पहन के, ताकि उसका मतलब माइंड है वो सही हो सके, थोड़ा शांति मिले। और इधर जो वेंग होता है वो ऐसे ही पड़ा रहता है। नेक्स्ट मॉर्निंग उसकी जो मेड होती है वो आती है, आके उसको उठाती है। तो वेंग उठता है और वो देखता है कि वांगजी वहाँ पे नहीं है। तो उसकी मेड उससे पूछती है कि आप ठीक हैं? इस बात पे वेंग कुछ नहीं कहता। तो उसकी मेड कहती चलिए बात ले लीजिए। ऐसा क्या कि जो उसकी मेड होती है वो वेंग को बात दे रही होती है और उससे पूछ रही है, उसके निशानों को देख रही होती है और उससे पूछती है कि क्या नाइट नाइट कैसी थी। इस बात पे वेंग कुछ नहीं कहता। और इसके वेंग की चुप्पी पे समझ आती है और ओल्ड लेडी की काफ़ी मतलब कि वो बात भी नहीं कर पाया और काफ़ी उसके मार्क्स देख के समझ आती है कि काफ़ी रफ नाइट थी वो। इस बात वो लेडी के समझ कहती है कि मुझे लगा ही था कि कुछ ऐसा ही होगा, क्योंकि जब आप लोगों के जो अभी हालात हैं वो उसके कारण लगता नहीं कि आप लोग कोई बात कर पाओगे कि क्या प्रॉब्लम है और क्या चीज़ें हैं।
बट मैं चाहूँगी जब भी आपको टाइम लगे आप ज़रूर उनसे बात करिए। इस पर वेंग कहता है कि इसमें कहीं ना कहीं मेरी गलती है और वो मुझसे क्यों बात करेगा, क्योंकि भले ही उसने मेरे साथ जो किया सो किया, पर मैंने उसके साथ उससे ही बुरा किया है, तो इसीलिए वो जो कर रहा है वो सही ही है। ऐसा कह के वेंग चुप रहता है। वो लेडीज होती है उसे नहलाती है और नहला के उसका बिस्तर पे जो फूड होता है वो आता है, उसको खा के वेंग होता है मेडिसिन वगैरह लेता है और जो लेडी होती है कुछ मेडिसिन अप्लाई करती है उसके बाइट मार्क्स पे, उसके नेक पे जो बहुत डीप बाइट था, और विंग फिर सो जाता है। और जो ये सेशन था उनका मतलब कि ये रेगुलर रूटीन बन गई थी, मतलब कि रोज़ मतलब कि ऐसा ही हुआ करता था कि पूरे दिन जो वेंग वांजी थे दूसरे से नहीं मिला करते थे, देखा तक नहीं करते दूसरी शक्ल को। बट जब नाइट हुआ करती थी जो वांजी होता है वो वो डायरेक्ट वेंग के कमरे में कभी भी किसी भी टाइम, चाहे लेट नाइट हो, चाहे इवनिंग का टाइम हो, चाहे बहुत ज़्यादा लेट हो, उस टाइम आ जाया करता था। और वो बिना वेंग से कोई बात किया या वेंग से पूछे वो डायरेक्ट उसके साथ इंटीमेट हुआ करता था। और उनका इंटीमेशन तब तक चलता था जब तक जब तक कि जो वेंग है वो मतलब कि बेहोश ना हो जाए। और उसके बाद जो वांजी होता है वो अपना उनका रूम छोड़ के चला जाया करता था कहीं और। और इसी कारण जो वेंग था वो कभी वांजी से बात नहीं कर पाया और उनका जो सेशन था वो चलता ही रहा। तो कुछ समय बाद ऐसा होता है कि जो वेंग जो होता है वो मतलब कि प्रेग्नेंट हो जाता है, उसको मतलब कि वॉमिटिंग वॉमिटिंग वगैरह स्टार्ट हो जाती है। और ये जो खबर है वो जो मेड होती है वो जाके वांग जी को बताती है। तो वांग जी बहुत खुश होता है, वो बहुत ज़्यादा खुश होता है कि फाइनली जो वेंग है फिर से प्रेग्नेंट है, मतलब कि उसको अब फिर से बेबी होगा तो और वांग जी का बेबी है और बहुत खुश होता है वही वांग जी इस बात के लिए मतलब कि वो काफ़ी सेलिब्रेट वगैरह करता है। बट उस सेलिब्रेशन में भी वेंग वेंग को नहीं बुलाया जाता, सिर्फ वांग जी और उसके लोग ही होते हैं। वेंग को था चलो वेंग को अब ऐसा था कि चलो अब वो दोबारा प्रेग्नेंट है तो कम से कम जो उसने किया था उसके उसकी भरपाई वो कर पाएगा। और जो भले जो वांग जी शायद उसे उसने जो गलत किया था शायद उसको अब सही कर पाए और उसको था कि शायद वांग जी अब उसको माफ़ कर देगा और फिर वो उससे बात कर पाएगा इस चीज़ को लेके। बट वांग जी ने अभी भी वेंग से कोई बात नहीं की थी और मुझ और हम लोग को देख के ऐसा लग भी रहा था कि वेंग ने जो वांग जी ने उसको माफ़ कर दिया था। इस वजह स्टोरी जो थी जब जेवजुन सुना रहे होते हैं जिन सुना रहे होते हैं शिजवी को, तो शिजवी बहुत दुखी होता है और कहता है कि क्या सच में जो मेरी मॉम ने जो मेरे पहला जो बिग ब्रदर थे उनको मार दिया था। तो वो जेवजुन कहता है तुम्हें पूरी कहानी सुनी था तुम्हें पता नहीं है कैसे कुछ नहीं हुआ था, तुम्हारी मॉम को ये बात पता ही नहीं थी कि वो प्रेग्नेंट थी, इसी कारण उनका बेबी की डेथ हो गई थी। तो फिर जिन्नी पूछता है क्या मेरे डैडी बहुत क्रूअल थे, क्योंकि वो अभी भी थोड़े से हार्टलेस से लगते होते हैं। तो इस बात पे जीवजन कहते हैं कि नहीं तुम्हारे डैडी जो है बहुत अच्छे हैं और वो तुम्हारी मॉम से बहुत बहुत प्यार करते हैं, बट ये बात अलग है कभी वो उस चीज़ को एक्सप्रेस नहीं कर पाए और तुम्हारी मॉम को ये चीज़ कभी नहीं पता लग सकी कि आखिर उनकी जो रियल फीलिंग्स है वो क्या है। बट मैं जानता हूँ अपने भाई को।
कि वो कैसा है। चलो फिर वो कहते चलो अब आगे की स्टोरी सुनो। तो फिर स्टार्ट करते हैं कि जब ये सब चल रहा था प्रिपरेशन वगैरह तो जो वांजी का जो बिहेवियर था वेंग की तरफ़ थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा कहीं ना कहीं नरम हो गया था। मतलब कि भले ही वांजी का ये वेंग से बात नहीं करता, ना वेंग वांजी से बात करता, बट वो मतलब कि इस तरीके हमेशा नज़र बनाया रहता था वेंग पे कि कहीं उन, उसको या बेबी को कुछ हो ना जाए। वो मतलब कि फुल प्रोटेक्शन मोड में था और उस दिन के बाद से वो कभी वेंग के पास आया नहीं था इंटीमेट सेशन के लिए, क्योंकि उसको पता था कि प्रेगनेंसी में ये सब चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। तो वो मतलब आया करता वेंग को देखने के लिए, बट आधी रात को जब वेंग सो जाया करता था तो वो आके जस्ट वेंग को देख लेता था और उसके बेबी को जो वेंग के पेट में था और आके बस वेंग के पेट पे हल्का सा हाथ रख के कभी कभी वो वेंग के फोरहेड पे किस करके चला जाया करता था। कभी कभी तो वेंग को पता लगता था कि वे वांगजी यहाँ पे आया है, बट वो चुप ही रहता था। बट ज़्यादातर टाइम वेंग को नहीं पता लगता था कि कौन आया है कौन नहीं आया, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गहरी नींद में हुआ करता था हमेशा ही, और वो दवाइयाँ खा के सो जाया करता था और वांगजी उसका खूब ख्याल रखता है। एक दिन ऐसे होता है कि जब वेंग की डिलीवरी बहुत नज़दीक थी, उसका टमी था बहुत ज़्यादा बाहर आ गया था, तो वो वॉक पे निकला था और वॉक पे निकला हुआ था कि तभी शूशे जो होता है वो वहीं पे प्रैक्टिस वगैरह कर रहा होता है और वेंग भी वहीं से निकलता है। वेंग को उतना ध्यान नहीं होता और बाकी सब भी होते हैं, उसके सैनिक वगैरह भी होते हैं, वो लोग आपस में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और शूशे का भी इतना ध्यान नहीं जाता और जो सैनिक होते हैं वो भी वहीं पे होते हैं। तो जैसे ही वो लोग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, वो लोग वहाँ पे एक तीर की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और उन लोगों को ध्यान नहीं आता। वो लोग मतलब कि तीर को छोड़ते हैं, उधर सामने से वेंग आ जाता है और वेंग को नहीं पता कि वो उधर निशाना है कुछ भी, और जो तीर था वो वेंग को मतलब कि उसके शोल्डर के पास से मतलब कि लगने ही वाला था, तभी जो वांगजी होता है वो आता है और अपने स्वॉर्ड निकाल के उस तीर को दो टुकड़े कर देता है। और इस बात पे जो वेंग थोड़ा डर गया होता है, वो मतलब कि उसने वांगजी ने वेंग को ऐसे पकड़ लिया होता है कस के, और वेंग होता है उसके उसके आर्म्स में होता है और वो उसकी तरफ देख रहा होता है और वांगजी पहली बार उससे पूछता है क्या तुम ठीक हो, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं। तो इस बात पे वेंग अपना सिर लाता है। उसके बाद फिर वांगजी होता है उसकी टमी पे देखता है कि उसको कहीं कुछ हुआ तो नहीं, ठीक होता है। और फिर उसको खड़ा करके उनकी मेड मेड के पास छोड़ के वांगजी गुस्से में जाता है और जाकर हुशे को खींच के मतलब कि थप्पड़ लगाता है। उससे कहता है तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हें क्या करना है क्या नहीं करना, अगर अभी कुछ हो गया होता हमारे बेबी, मेरे बेबी को तो क्या होता। तो सुशे जो होता है अपना सिर झुका लेता है और वो कहता है कि माफ़ कर दीजिए हाइनेस, माफ़ कर दीजिए। सुशे गुस्से में तो बहुत होता है और उसका जो गुस्सा होता है वो वेंग की तरफ गुस्से वाली आंखों से देख रहा होता है कि इसने कहीं ना कहीं जानबूझ के मुझे मेरी बेइज्जती कराने के लिए किया है। उसके बाद वांगजी तो बहुत गुस्से में वहाँ से चला जाता है और उनकी जो मेड्स होती हैं उनको भी डांटता है कि इसको तुम बाहर क्यों लेके आए, उसको अंदर लेके जाओ। और वो तुरंत जो वांगजी होता है खुद जाता है वेंग के साथ और जाके उसको अंदर छोड़ के आता है। वेंग वांगजी का हाथ जो होता है वो उसने छोड़ रहा होता है और वो देख रहा होता है और उसको था कि शायद वांगजी उससे कुछ कहेगा और वांगजी से कुछ नहीं कहता और चला जाता है। इस बार ये देख के वांगजी वेंग को अच्छा लगता है कि वांगजी को इतनी केयर है।
तभी जो सुशी होता है वो गुस्से में होता है, अपने सैनिकों को डांट रहा होता है और अपना गुस्सा उन पर निकाल रहा होता है, मन में कह रहा होता है कि आप आप जो जो हाइनेस का जो बिहेवियर है वो काफ़ी बदल रहा है उस लड़के की तरफ़। पहले तो उससे बहुत नफरत कर रहे थे, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ही बेबी दुनिया में आएगा उसका तो बिहेवियर है बिल्कुल बदल जाएगा। और मैं नहीं चाहता कि जो ये लड़का है, जो ये ओमेगा है, ये हमारी जो क्वीन है वो बने और मैं ऐसा होने भी नहीं दूँगा। तो इस तरह खुशी के जो माइंड में कुछ प्लान चल रहा होता है। अब देखना ये हुआ कि नेक्स्ट पार्ट में वो कौन सा प्लान करेगा जो वेंग को धराशायी करने के लिए और मतलब कि वेंग को जमाई नीचे लुढ़काने के लिए, क्योंकि आजकल वो थोड़ा मतलब कि वांगजी क्लोज जा रहा है, क्योंकि उसका जो बेबी है अब पैदा होने ही वाला है। तो नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे गाइस क्या होता है। Thank you so much, उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक करिए और ढेर सारे कमेंट्स कीजिए।